Welcome to Sourav Samajik allrounder channel. Saurabh Samajik allrounder channel में आपका स्वागत है और आप बहुत ही लक्की यानी भाग्यशाली हैं, क्योंकि आपको कॉलेज से रिलेटेड कोई भी समस्याएं हो, exam, form fill up, registration या सेमेस्टर पेंडिंग, प्रमोटेड, कोई भी समस्याएं हो तो आपको घर बैठे इस चैनल के माध्यम से मिल जाएंगे। ये चैनल आपको पता होगा, Sourav Samajik all rounder channel. अगर आप घर बैठे ऑनलाइन के माध्यम से class tenth, eleventh, twelve, BA BSc, MA, MSc तक का वीडियो अगर आपको चाहिए किसी भी विषय में, अक्सर क्या होते हैं कि एग्जाम के समय में सभी लड़के लड़कियां यानी छात्र छात्राएं जो अभी तैयारी करते हैं, रेलवे एसएससी का जो तैयारी करते हैं, उसी के चक्कर में पूरी तरह से कोर्स जो होता है MA BSc का कोर्स नहीं कर पाते हैं और अचानक जब एग्ज़ाम आते हैं तो उसी में लग जाते हैं। तो कई छात्र छात्राओं ने एग्ज़ाम से 10 दिन पहले इसकी तैयारी करते हैं, वो भी अपनी पढ़ाई का, ठीक है। तो इससे पढ़ने के लिए आपको बाज़ार में पुस्तकें बहुत कम मिलेगी और कोई भी क्वेश्चन को अगर इम्पोर्टेंट सब क्वेश्चन की सारी जानकारी लेना है तो इस चैनल के माध्यम से आपको मिल जाएगा। चाहे BA हो या BSc, MA हो या MSc, किसी भी सब्जेक्ट का ऑनर्स पेपर हो, सब्सिडरी हो, इंटरनल इंटरनल एग्जाम हो, ठीक है, यानी कि कोई भी हिस्ट्री हो, जियोग्राफी हो, किसी भी विषय का, आर्ट्स हो, आर्ट्स क्यों ना हो, किसी भी विषय का आपका क्वेश्चन आप हमें कमेंट कीजिएगा, आपको तुरंत घर बैठे मिल जाएगा। और इस चैनल पर कई सारा वीडियो BA, BSc, MA, MSc का भी वीडियो बनाया गया है, चाहे फिजिक्स हो या केमिस्ट्री हो, ठीक है, किसी भी यानी साइंस हो या आर्ट्स हो, ठीक है, सभी का इस चैनल के माध्यम से आपको वीडियो मिल जाएगा, वो भी आपको घर बैठे, ठीक है। और आपको किताब भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए आप इस चैनल से जुड़ जाइए, ठीक है। नहीं तो आपको इस चैनल को खोजते खोजते फिर परेशान हो जाइएगा, मिलने वाला नहीं है। ये चैनल एजुकेशन वाला चैनल है, tenth, eleven, twelve, BA, BSc, MA, MSc तक का भी वीडियो किसी भी क्वेश्चन को आपको चाहिए तो आपको घर बैठे मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको इस चैनल को आपको सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है, आप नहीं भी करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो चलिए, पहला सवाल था, अगर आपको रिजल्ट यानी आपका रिजल्ट पेंडिंग है तो क्या करें, ठीक है। चलिए ये बता देते हैं, अगर आपका रिजल्ट प्रमोटेड है तो क्या करें, फिर से क्या सारी एग्जाम देना पड़ेगा, क्या तीनों साल बर्बाद हो जाएंगे, क्या एक साल बर्बाद हो जाएंगे, सेमेस्टर्स होने से क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, सारी समस्याएं को आपको बताया जाएगा, ठीक है, लेकिन डिटेल से बताया जाएगा, ठीक है, आपको इस चैनल के माध्यम से। तो ध्यान दीजिए, अक्सर छात्र छात्राएं कोर्स कम पढ़ते हैं, कंपटीशन का जो तैयारी करते हैं उसी की वजह से अक्सर छात्र छात्राएं कॉलेज नहीं करते हैं, ठीक है। तो उसकी सारी जानकारी आपको मिल जाएगा आप इस चैनल के माध्यम से, और कोई भी समस्याएं होगी तो इस चैनल के माध्यम से आप बिल्कुल स्वतंत्र होकर पूछ सकते हैं। तो आप इस चैनल से जुड़ जाइए, आपको किताब लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन हो, आर्ट्स हो या साइंस, ठीक है, किसी भी तरह का क्वेश्चन हमें कमेंट कीजिए, एक से दो दिन के अंदर नहीं मिलेगा, ठीक है, तो आप इस चैनल को अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। वो भी बोल रहे हैं आप अनसब्सक्राइब भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी दबाने ना भूलें, क्योंकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। रिजल्ट पेंडिंग होने या प्रमोटेड होने से क्या करे क्या ना करे, बहुत सारा छात्र छात्राओं को इस पर जवाब चाहते हैं और इसकी जानकारी भी जानना चाहते हैं, ठीक है। तो चलिए आज बात करते हैं कॉलेज हो या महाविद्यालय, यूनिवर्सिटी, विश्वविद्यालय, ठीक है, से संबंधित सारी जानकारी आपको घर बैठे मिल जाएगा। तो कैसे मिलेगा? Sourav Samajik all rounder चैनल को आप सब्सक्राइब करके घंटी दबाने ना भूलें, ठीक है। अगर वीडियो पसंद होगा तो लाइक करना है, अन्यथा लाइक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको एग्जाम, चलिए ठीक है, आपको exam, form fill up, registration, semester की सारी जानकारी के साथ साथ Navodaya ninth, tenth, eleven, twelve, BA, BSc, MA, MSc का सारा क्वेश्चन आंसर के साथ पढ़ाई होती है और हर सब्जेक्ट की जानकारी आपको मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो बड़ा हो जाएगा तो ध्यान दीजिए, ठीक है। इस चैनल से जुड़ने का मद, म, मतलब मेन मकसद है कि ये एजुकेशन वाला चैनल है, आप जुड़ जाइए। आपको बीच बात में किसी तरह के इंटरटेनमेंट वीडियो आ सकते हैं, लेकिन ज़्यादा पढ़ाई का ही आएंगे। तो चलिए बात करते हैं, पहला सवाल था जो ऊपर में, क्या रिजल्ट पेंडिंग में है तो क्या करें, प्रमोटेड है तो क्या करें, ठीक है। तो ध्यान को बिल्कुल आप संतुलित कर लें, इधर उधर अगर आपका ध्यान है तो बिल्कुल माइंड को संतुलित यानी संतुलन कर लें, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, अगर आपका रिजल्ट पेंडिंग है तो सबसे पहले आपको कॉलेज के प्रोफेसर से संपर्क करना होगा, वो भी आपका सब्जेक्ट का होना चाहिए। मान लीजिए आपका सब्जेक्ट फिजिक्स, हिस्ट्री या मैथ है, ठीक है, या ऑनर्स पेपर है, जो भी है, आर्ट्स हो या जो भी वाला है, ठीक है, उसी टीचर यानी उसी सब्जेक्ट के प्रोफेसर से आपको मिलना होगा, ठीक है, और आपको सारी समस्याएं एक एक करके बताना होगा, वो भी फास्ट इंपॉर्टेंट सब। फालतू बात बोलेंगे तो कॉलेज का टीचर यानी जो प्रोफेसर होते हैं वो ज़्यादा बात आपका नहीं सुनेंगे, क्योंकि कॉलेज में बहुत सारा, आप जानते होंगे, कॉलेज में बहुत सारा छात्र छात्राएं हैं, ज़्यादा टाइम देंगे तो उसका जो सारा काम होता है फिर बिगड़ सकता है, इसलिए ज़्यादा छात्र छात्राएं से गप कम ही करते हैं। कोई बात अगर आप पूछते भी होंगे तो बहुत कम ही जवाब देते होंगे, इधर उधर बोल के रख देते होंगे, ठीक है।
अगर वो नहीं बता पाए अपने जो भी विषय का है उस टीचर अगर आपको नहीं बता पाए तो आपको एक और भी ऑप्शन है कि आप प्रिंसिपल से संपर्क करें। लेकिन प्रिंसिपल से आपको संपर्क करके कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। प्रिंसिपल को ये सब की जानकारी, जो कॉलेज का प्रोफेसर का नॉलेज, ठीक है, कॉलेज का जो प्रोफेसर होता है उसका नॉलेज भी कम होता है। लेकिन फिर मन में ये सवाल आता होगा कि कॉलेज का प्रोफेसर का अगर कम दिमाग होता है तो वो प्रोफेसर बन कैसे गए, सवाल मन में आता होगा। मैं वो बात नहीं बोलता हूँ, नॉलेज अगर नहीं होता तो वो प्रोफेसर नहीं बनता। ये सब की जानकारी आप किसी भी कॉलेज हो या महाविद्यालय हो, अक्सर कम जानकारी रहते हैं, आपको बता ही नहीं पाएंगे। सही बात आपको कभी भी नहीं बताएंगे, क्या से क्या बग देंगे। सेमेस्टर के बारे में जो पहली बार आया है उसके बारे में अभी अक्सर कम ही टीचर को जानकारी होती है, ठीक है। ये सब हमारे सामने जो भी छात्र छात्राएं हैं, मतलब जो भी आते हैं संपर्क करने के लिए कि ऐसा ऐसा प्रॉब्लम हुआ क्या करें, टीचर भी नहीं बताते हैं, तो यही सब समस्याएं। पहली बार जो सेमेस्टर लागू हुआ है, ठीक है, सेमेस्टर छमाही जो लागू हुआ है, इसी की वजह से कॉलेज के प्रोफेसर के कुछ कम, यानी ये सब की जानकारी कम होती है, ज़्यादा दिमाग भी नहीं लगाते हैं इसकी जानकारी के लिए, इसलिए ऐसा होता है, ठीक है। और उसका भी सामने में जो पढ़ाई किया था उसका उस समय भी ये जो सेमेस्टर लागू था ये सब नहीं थे, ठीक है। तो एक और आपके पास ऑप्शन है, नहीं तो मैं बताऊंगा, ठीक है, आपको मैं क्लियरली ऑप्शन बता देता हूं, सारी जानकारी आपको कम ही रहता है, ठीक है। तो एच ओ डी या परीक्षा विभाग से संपर्क करें, परीक्षा विभाग जो होता है उससे संपर्क करें, कॉलेज का प्रोफेसर, ठीक है, उसी से संपर्क करें, आपको वो सही सटीक और संपूर्ण बात बताएंगे। हो सकता है किसी विषय में एप्लीकेशन लिखने बोल सकते हैं, तो आप एप्लीकेशन लिखकर सिग्नेचर करा सकते हैं। सिर्फ प्रोफेसर से आप जो होता है प्रिंसिपल उससे आप सिग्नेचर ही करा सकते हैं। बहुत कम ये सब की जानकारी रहती है, सारी जानकारी परीक्षा विभाग के यानी एचओडी के पास रहता है, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं, मैं बता देता हूँ क्या करें क्या ना करें। तो ध्यान से सुनिए, अगर आप कॉलेज या महाविद्यालय यानी यूनिवर्सिटी में जो आप पढ़ते हैं तो उसके लिए बिल्कुल आप ध्यान दीजिए, माइंड को बिल्कुल संतुलित कर लें। आपको जिस विषय में प्रमोटेड है, चाहे इंटरनल एग्जाम हो या सब्जेक्टिव यानी कि ऑनर्स का हो, ठीक है, जिस सेमेस्टर में आप प्रमोटेड हैं, मान लीजिए सेमेस्टर टू में हम प्रमोटेड हैं, ठीक है, मान लेते हैं, ठीक है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, मान लेते हैं सेमेस्टर टू में हम प्रमोटेड हैं, तो आपको पता लगा लेनी होगी कि हमसे जूनियर जो पीछे से जो नामांकन कराया है तो उसका एग्जाम, मान के चलिए हम एक उदाहरण दे रहे हैं, ठीक है, सेमेस्टर टू में हम मान के चलिए प्रमोटेड हो चुके हैं, ठीक है, आगे के एग्जाम दे, देते रहना है, ठीक है। आगे की सारा एग्जाम आपको देना है, आपका साल बर्बादी नहीं होंगे, ठीक है। सारा एग्जाम देना है। जो जूनियर एग्जाम का अगर सेमेस्टर टू, जो सेमेस्टर में एग्जाम जिस विषय में, यानी कि आपका जो है मान लीजिए सेमेस्टर टू में जो प्रमोटेड हुए हैं आप, अगला वर्ष तो आपको सेमेस्टर थ्री का एग्जाम देना है, तो सेमेस्टर थ्री का एग्जाम देना है। अगर पीछे वाला स्टूडेंट सेमेस्टर टू का जब भी फॉर्म फिलअप कर, कर रहे हैं तो उसी के साथ आपको भी फॉर्म फिलअप करना है और उसी के साथ आपको भी एग्ज़ाम देना है। आपका प्रमोटेड जो पेंडिंग है आपका बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और आपका साल भी बर्बाद से बच जाएंगे। एक साल भी बर्बाद नहीं, तीन साल तो दूर, एक साल भी आपका बर्बाद नहीं होगा। लेकिन आपको इससे पहले आपको कॉलेज से हमेशा संपर्क रखना होगा, या डेली अगर संपर्क नहीं रख सकते हैं तो डेली या किसी किसी दिन नहीं गए वो अलग बात है, डेली आपको कॉलेज जाना अनिवार्य है और आप फेल से बिल्कुल बच जाएंगे और आप खुशी से आगे की नामांकन क्लास प्रवेश के लिए आप ओरिजिनल छात्र बन जाएंगे, ठीक है। अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चूकिएगा मत, नहीं तो आप फिर अंश जो मैं बता रहा हूं, अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा तो आप इस चैनल को खोजते खोजते फिर परेशान हो जाइएगा। कारण क्या, हम कॉलेज से रिलेटेड कोई भी सूचना मिले तो हमें कमेंट कीजिएगा, मैं आपका उसका उत्तर अवश्य दूंगा, ठीक है। तो कोई भी हो, आप यूट्यूब के माध्यम से सारी विषय पढ़ सकते हैं और आपका किताब खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब एग्ज़ाम आएगा तो आप इससे जुड़ जाइए। आपको कोई भी क्वेश्चन हो, हर क्वेश्चन, वो भी इम्पोर्टेंट सब जो क्वेश्चन होता है, आपको मैं बता देता हूँ कि 99% जो क्वेश्चन मैं दे दूंगा, 90 100% तो नहीं बोलना चाहिए, 99% जो क्वेश्चन बोल दूंगा कि आएगा तो वो क्वेश्चन आएगा तो आएगा, नहीं आएगा तो मैं बोल रहा हूँ मेरा चैनल को आप अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक।